तो गुड मॉर्निंग बच्चों, वेलकम टू ऑनलाइन क्लास। तो my name is Rajni ma'am, your class teacher and as well as your subject teacher. आज हमारा राइम्स का टर्न्स है, तो राइम में हम क्या करने वाले हैं बच्चों, आपकी सबसे पहले जो पोएम है राइम्स की, आज हम आपको हिंदी पहले पोएम करा रहे हैं। जो पोएम है बच्चों हमारी, वो है हमारी पोएम का नाम है प्रार्थना। तो बच्चों मैं आपको पहले भी ये बता चुकी थी या बताती हूँ, हमेशा से बताती हूँ, जब आप पोएम बोलते हैं तो आपको, जब हम हिंदी की पोएम बोलते हैं तो हैंड्स बैक करके इस तरह से हम अपनी पोएम का सबसे पहले नाम बोलेंगे। जैसे कि मैं साथ साथ बोलूँगी तो आप मेरे वीडियो देखेंगे, आप वीडियो के साथ साथ आप जैसे मैं इसे बताती हूँ, जैसे भी मैं आपको करके दिखाती हूँ, आप उसके साथ साथ वैसे। ओके बच्चों, तो सबसे पहले आप अपनी, आपकी ड्राइंग की, ये आपकी राइम्स की बुक है इस तरह से, और ये राइम्स की बुक में आपका ये सबसे पहला पेज तो आपका कंटेंट्स का था और ये दूसरा पेज आपका है प्रार्थना, ठीक है, जिसमें आपकी सारी पोएम्स लिखी हुई थी। तो सबसे पहली पोएम है आपकी, यानी कि कविता है प्रार्थना। तो हम बोलेंगे मेरी कविता का शीर्षक है प्रार्थना। मेरी कविता का शीर्षक है प्रार्थना। मेरी कविता का शीर्षक है प्रार्थना। तो कैसे सब हम जब हम भगवान से प्रार्थना करते हैं, ईश्वर से प्रार्थना करते हैं, तो हम कैसे करते हैं? हाथ जोड़ के सबसे पहले हम ऐसे सुबह, जब हम सुबह मॉर्निंग में उठते हैं बच्चों, तो सबसे पहले हम ऐसे हाथ जोड़कर प्रार्थना करते हैं ना भगवान को, है ना, अपने हाथ देखते हैं। अगर नहीं भी करते हैं तो करा कीजिए, ठीक है। तो सबसे हम कैसे प्रार्थना करते हैं भगवान से, हम कैसे प्रेयर करते हैं? हमारी, मेरी कविता का शीर्षक है प्रार्थना। सारा जगत बनाया तुमने, सारा जगत बनाया तुमने, फूलों को महकाया तुमने, तारों को चमकाया तुमने, चिड़ियों को चहकाया तुमने, बादल को बरसाया तुमने, शीतल पवन बहाया तुमने। कृपा करो हम पर भगवान, हम तेरे बालक नादान। धन्यवाद। एक बार फिर बोल देते हैं बच्चों, एक बार फिर आपको दोबारा से लर्न करवा देते हैं, है ना। कैसे करेंगे? सबसे पहले हम अपना हैंड क्लोज करेंगे इस तरह से। सारा जगत बनाया तुमने, सारा जगत बनाया तुमने, फूलों को महकाया तुमने, तारों को चमकाया तुमने, चिड़ियों को चहकाया तुमने, बादल को बरसाया तुमने, शीतल पवन बहाया तुमने। कृपा करो हम पर भगवान, हम तेरे बालक नादान। है ना। छोटे बच्चे या बड़े भी जब हम प्रार्थना करते हैं बच्चों से, तो हम क्या कहते हैं भगवान से कि जो हमारा ये संसार बनाया हुआ है, यानी कि जितनी भी सारी हमारी संसार में जितनी भी सारी चीज़ें हैं वो किसके द्वारा बनाई गई हैं? सब ईश्वर ने तो बनाई हैं, है ना।
सारा जगत भी उसी ने बनाया है। फूलों को अगर फूल, अगर उनके अंदर खुशबू ना हो, फूल चमक महकने की, महके, महकते हैं फूल फूल जो आते हैं, तारों में जो चमक आती है, चिड़ियों में जो चहचहा होती है, यानी कि हमारी संसार की हर एक्टिविटी में भगवान का पूर्ण रूप से पूरा पूरा मतलब उसी का ही बनाया हुआ सब कुछ होता है। उनके बिना हम कुछ भी नहीं कर सकते। क्या बादल को बरसाया तुमने, आसमान में जो बादल है वो भी भगवान ही बरसाते हैं उन्हें भी। शीतल पवन बहाया तुमने, शीतल यानी कि जो हवा चलती है, ठंडी ठंडी जो हवा चलती है, वो भी कौन करता है? भगवान ही तो करते हैं, ईश्वर ही करता है ना। कृपा करो हम पर भगवान, बच्चे कह रहे हैं कि भगवान हम पर ऐसी कृपा करो कि हम तेरे बालक, हम नादान बालक हैं, हम पर ऐसी कृपा कर दो कि हम भी अच्छे से अपनी पढ़ाई, भाई छोटा बच्चा तो यही कहेगा ना कि अच्छे से हम भी, हम पर भी ऐसी कृपा कर दो कि हम भी बहुत अच्छे से बड़े होकर अपनी पढ़ाई लिखाई करें, है ना। तो बच्चों धन्यवाद। I hope कि आपको ये पोयम अच्छे से यानी कि कविता ये अच्छे से लर्न हो गई होगी और आप ये अपनी बुक में देखकर भी लर्न करेंगे। ओके बच्चों, thank you, have a nice day.